समानतर माध्य बच्चों, मान लीजिये तीन राशियां ए, small a है, एक कापिटल ए ले लेते हैं और बी समानतर स्ट्रेडी में है तो, बीच की राशि देखिये, बीच की राशि कौन है, कापिटल ए बीच की राशि ए को दो राशियों a और बी का समानतर माध्य यानि की, अरिथमेटिक मीन कहते हैं अब देखो, चूंकि small a, capital a और small b ये जो है, समानतर स्ट्रेडी में लिया है, हमने music ये समानतर स्ट्रेडी में है और तो, क्या होगा, उनके बीच का अंतर जो होगा, वो समान होगा यानि की, जो दूसरे पत से पहले पत का अंतर है वही अंतर थीसरे पत से दूसरे पत का होगा इसे हम किस प्रकार लिख सकते हैं? हम कह सकते हैं कि यह हमारा जो दूसरा पद है याने कि capital A, ring, पहला पद A बराबर है तीसरे पद में हम लेते हैं जो है वो small b और इससे यदि हम दूसरे पद को घटा रहे हैं याने कि capital A तो इनके बीच का जो अंतर है ये समान होगा क्योंकि ये समान तरशेड़ी में है अब इसे हम थोड़ा सा यदि हल कर लें तो किस प्रकार का मिलेगा हमें ये? A और इसका पक्षांतर हो गया तो A धन A बराबर B और यहां ये रिने हैं इसलिए हो जाएगा ये B धन A आगे और हल करें तो मिलेगा 2 A बराबर B धन A चलिए आगे हल करते हैं हमें प्राप्त हुआ था दो गुनेत capital A बराबर small B धन small A यहां से यदि हम A बराबर प्राप्त करें तो मिलेगा B धन A बटे 2 या इसे लिख सकते हैं capital A बराबर A धन B बटे 2 इसलिए हम कह सकते हैं की दो राशियों का समानतर माध्य उन दोनो राशियों के योकफल का आधा होता है देखिए जैसे हां यदि हम बात करें small A और small B हमने यहां दो राशिय ली हैं और इनका जो समानतर माध्य capital A है वो इन दोनों के योकफल का आधा है इसलिए इन दोनों राशियों small A और capital B का समानतर माध्य capital A है उधारण 11 वर्गमूल दो धन एक और वर्गमूल दो रिन एक का समानतर माध्य ग्याद कीजिए हल समानतर माध्य ग्याद करने की लिए दो दी गई संख्या जो है उसको हम योग करेंगे और दो से भाग करेंगे तो पहली संख्या हमारे पास है वर्गमूल दो धन एक जिसे हम कोश्टक में लिखेंगे धन दूसरी जो संख्या दीवी है वह है वर्गमूल दो रिन एक इसे भी हम कोश्टक में लिखेंगे और क्योंकि हम समानतर दी गई दो संख्याओं का समानतर माध्य ग्याद करना है तो दोनों संख्याओं का हम योग करेंगे और इसको भाग देंगे 2 से बराबर कोश्टक को जब हम खोलेंगे तो हमें प्राप्थ होंगा वर्ग्मूल 2 धन 1 धन वर्ग्मूल 2 रिड बटा 2 यहां देखते हैं धन 1 और रिड 1 को जब हम जोड़ेंगे तो यह शून ने हो जाएंगा तो हमें प्राप्त होंगा वर्ग मूल दो धन वर्ग मूल दो बटा दो या वर्ग मूल दो धन वर्ग मूल दो को जब हम जोड़ेंगे तो हमें प्राप्त होंगा दो वर्ग मूल दो बटा दो अंशवर हर में दो को हम क संख्याओं का समांतर माध्य जो है वो हमें प्राप्त हुआ वर्गमूल दो तो इस तरह से यह इस उधारण का हल है